नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस Video में डिस्कस करने वाले हैं कि जो हमने Geography यानी Indian Geography की एक सीरीज चला रखी है, जिसके अंदर हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कर रहे हैं Geography से रिलेटेड, उसकी ये सेवेंथ Video है। और आज अपनी इस Video के अंदर हम जो भारत में जो नेशनल पार्क है, राष्ट्रीय उद्यान है, उन सब चीज़ों को कवर करेंगे। उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन आए हुए हैं प्रीवियस ईयर्स में, उन तमाम क्वेश्चंस को हम इस Video के अंदर कवर करेंगे। क्योंकि देखिए, जो वन डे एग्जाम है उनके अंदर रिपीटेड चीज़ें ही आती हैं। जो कितने राष्ट्रीय उद्यान है, किस उद्यान के अंदर वो जो कोई राष्ट्र नेशनल पार्क है वो किसके लिए फेमस है, कहाँ पर वो स्थित है, इससे रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को हम इस Video में कवर करेंगे। और ये सेवन्थ Video है, तो इससे पहले वाली जो छः वीडियोस हैं उनकी एक पीडीएफ आपको अलग से मिल जाएगी, या फिर कहें कि इन छः की छः या फिर इन सातों की Video की पीडीएफ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इन सभी वीडियोस की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि पर्यावरण आयोजन के साथ मूलतः संबंधित संगठन है। ये 2012 में ये क्वेश्चन आया था SSC सीजीएल के अंदर। तो इसमें पूछा गया था कि जो यहाँ पर आपके सामने शॉर्ट फॉर्म दी हुई है, इनमें से कौन सा संगठन जो है वो पर्यावरण से रिलेटेड है, ये पूछा गया था। तो आंसर आपके सामने NEERI, मतलब कि national environment engineering research institute, पर्यावरण आयोजन के साथ मूलतः संबंधित संगठन है। इसकी स्थापना जो है वो नागपुर में की गई थी। तो इससे ये भी चीज भी ध्यान रखना है कि इसकी स्थापना कहाँ पर की गई थी, नागपुर में। सेकंड क्वेश्चन है कि साइलेंट वैली कहाँ स्थित है। अब यहाँ पर आपके सामने मैप भी मैं लेकर आया हूँ, तो आप समझ जाओगे कि ये रहा साइलेंट वैली नेशनल पार्क। तो साइलेंट वैली नेशनल पार्क यहाँ पर है, तो साइलेंट वैली भी ऑब्वियसली यहीं पर ही होगी। तो ये कौन सा राज्य है? तो मुझे लगता है कि बच्चा ये अगर इंडियन मैप अच्छे से पढ़ा होगा तो उसको पता होगा ये भैया केरल है, तो समझ जाएगा। तो केरल राज्य के अंदर जो वो साइलेंट वैली स्थित है। देखिए, साइलेंट वैली यानी इसको हिंदी में अगर बोलें तो इसको कहा जाता है शांत घाटी, क्योंकि एग्जामिनर जो है वो शांत घाटी भी पूछ सकता है। जैसे कि अगले क्वेश्चन में पूछा गया शांत घाटी किस राज्य में, तो आपका आंसर होना चाहिए यहाँ पर केरल। तो शांत घाटी यानी जो साइलेंट वैली है अपनी जैव विविधता के लिए जानी जाती है, क्योंकि यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो प्राणी हैं, जो पादप हैं, जो पेड़ पौधे हैं, वो पाए जाते हैं बहुत ज्यादा दुर्लभ मात्रा में। तो यहाँ पर इसके लिए जानी जाती है। और इस घाटी में उष्ण कटिबंधीय है, ध्यान रखना है, उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। यहाँ की जो लकड़ी है वो बहुत ज्यादा स्ट्रोंग होती है। और मैंने कहा ना, जैव विविधता के लिए सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है। क्यों प्रसिद्ध है? क्योंकि यहाँ पर भैया बारिश यहीं से स्टार्ट हो जाती है, तो बारिश यहाँ पर अच्छी खासी बरसती है, तो यहाँ पर हरियाली हरियाली रहती है। हरियाली जहाँ पर जितनी रहेगी वो अपनी जैव विविधता के लिए यानी बायोडाइवर्सिटी के लिए जाना जाएगा। क्लियर हो गया। तो साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? केरल के अंदर। और इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या आएंगे कि भैया शांत घाटी भी कहते हैं, तो वो भी आंसर आएगा आपका केरल। क्लियर।
अब आते हैं, देखिए केरल में एक और ऐसे ही पूछा जा सकता है कि केरल में मोन घाटी, अब मोन घाटी वो किसके लिए प्रसिद्ध है? वो पादपों और प्राणियों की दुर्लभ जातियों के लिए प्रसिद्ध है या इसलिए वो जानी जाती है। तो आंसर आपका यहाँ पर हो गया। देखिए एक क्वेश्चन से अगर आपने उससे रिलेटेड चीजें पढ़ ली तो कैसे आप मल्टीपल क्वेश्चन कर सकते हैं, तो आपके सामने डी इसका आंसर हो गया। फिर पूछा गया कि केरल की जो नीरव, नीरव घाटी में स्थित वन किस प्रकार के वन का एक उदाहरण है। तो देखिए केरल की बात हो रही है, वहां पर उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं, तो आपको ऑब्वियसली यहाँ पर आंसर साफ साफ बोला जाएगा कि सी इसका आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन जो है SSC सीपीओ 2007, SSC CGL 2014, SSC MTS 2011, CPO 2010, इन सब एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछे गए हैं। क्लियर। अब आते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन पे, किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर स्थित है? देखिए अगर आप यहां देखेंगे ना, valley of flowers, Jim Corbett national park हो गया यहाँ पर, कंचनजंगा हो गया यहाँ पर, काजीरंगा हो गया यहाँ पर, तो यहाँ पर नामदफा हो गया यहाँ पर, तो ये, ये यहाँ पर ग्रेट हिमालयाज हो गया। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है। अब यहाँ पर इस राज्य को आप पहचाने तो जम्मू कश्मीर हो गया, लद्दाख हो गया, यहाँ पर हिमाचल प्रदेश हो गया, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, उत्तराखंड हो गया। तो यहाँ पर ये हो गया हमारे सामने यूके उत्तराखंड। तो ये कहाँ पर है? ए, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्टेनोग्राफर के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था 2012 में। तो ये आपकी एक प्रिपरेशन हो जाती है। क्लियर। आप एग्जाम में भी साथ ही साथ जानेंगे कि कैसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो वैली ऑफ फ्लावर्स राष्ट्रीय उद्यान जो है, नेशनल पार्क जो है, उत्तराखंड में स्थित है और यह राष्ट्रीय उद्यान इसी राज्य में स्थित नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान का विस्तार है। तो आपको ध्यान रखना है नंदा देवी के ऊपर भी, ये कीवर्ड है, इनके ऊपर फोकस रखना है। अब बात करते हैं सेवेंथ क्वेश्चन पर। भारत का प्रथम, देखिए क्या पूछा गया, प्रथम नेशनल जो पार्क है वो कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। ये कहां पर आता है भाई? आपके सामने ही है, उत्तराखंड में ही तो है। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है। इसकी स्थापना हुई थी 1936 में, हैली नेशनल पार्क के रूप में की गई थी। 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत इस उद्यान से की गई थी। तो ये तमाम बातें आपको ध्यान में रखनी है। 2017 के अंदर सीएचएसएल के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। ओके, देखो देखिए सीजीएल हो गया, सीएचएसएल हो गया, ये देखिए एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं ये, सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ, एमटीएस, इन तमाम बातों के अंदर या स्टेनोग्राफर, इन सब के अंदर कैसे क्वेश्चन रिपीटेड या फिर घुमा फिरा कर वही क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो आपकी जो भी एग्जाम से रिलेटेड जो नेशनल पार्क है वो डेफिनेटली यहाँ से अच्छे से क्लियर हो जाएंगी और पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगी, तो उससे रिलेटेड आपको कोई टेंशन नहीं लेनी है। आइए एट्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए भारत का कुल कितना भाग भौगोलिक क्षेत्र वन भूमि है, यानी कि कुल कितना भाग क्षेत्र वन भूमि है। तो यहां पर आपके सामने ए है, इसमें अभी थोड़ा सा हम इसमें फेर बदले, देखिए 2014 की में क्वेश्चन आया था, तो यहाँ पर तो इसके अकॉर्डिंग तो हो गया ए, लेकिन अभी जो है वो समीकरण थोड़ा सा बदल गया है। 2019 में, 2019 के अनुसार भारत का 21.67 जो परसेंटेज है वो भौगोलिक क्षेत्र वन भूमि है, यानी सात लाख बारह हजार दो सौ उनचास। पहले कितना था? छह लाख सत्तानवे हजार आठ सौ अठानवे। हाँ, कुछ ज्यादा नहीं बढ़ा है लेकिन थोड़ा बहुत बढ़ा है। अब यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो लगभग लगभग हम 20% पे टिक करेंगे। अब ये बोला गया कि पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए भारत में जंगल कितने अनुपात पर होना चाहिए, मतलब कि भाई लैंड कितना होना चाहिए जिस पे इंसान रह रहे हैं और जानवरों के लिए जंगल कितना छोड़ना है या फिर जंगलों की कितनी स-, अ, कितनी भूमि होनी चाहिए, तो ताकि बैलेंस बना रहे। तो इसमें आता है आपके सामने राइट आंसर सी, 31 से लेकर चौंतीस परसेंट, चौंतीस परसेंट तक। ओके, अब क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित भारतीय राज्यों में सबसे अधिक वन आच्छादन किस राज्य में, यानी कि जो वन है, जो जंगल है वो किस में सबसे अधिक है, ये पूछा गया है। तो इसमें 2005 की रिपोर्ट है यार, ऑब्वियसली मतलब ये क्वेश्चन जो है वो 2006 में पूछा गया है। वन रिपोर्ट 2005 की अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश में सबसे अधिक वन आच्छादन वाला राज्य था। अब यहाँ पर अगर मैं 2019 की बात करूं, 2019 में भी मध्य प्रदेश ही है, यानी कि 2005 2019 इन दोनों में जो है वो मध्य प्रदेश ने टॉप किया है। और सेकंड नंबर पे अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, महाराष्ट्र, ये चीजें आपको सीक्वल में याद रखनी है। और कुल वनावरण के संदर्भ में सर्वाधिक प्रतिशत, देखिए प्रतिशत परसेंटेज की बात करें ना, परसेंटेज अलग हो जाता है क्योंकि कोई राज्य जो है वो इतना बड़ा है। अब यहाँ पर परसेंटेज जो है वो मतलब कि मान ले कि इतने परसेंटेज पे, अ, निकल कर आता है तो इसका थोड़ा परसेंटेज कम हो जाता है। अब यहाँ पर एक छोटा राज्य है उसमें परसेंटेज उसकी ज्यादा अच्छी नहीं आ सकती है। तो परसेंटेज के तौर पे बात करें तो मिजोरम जो है वो यहाँ पर आगे टॉप करता है, क्लियर। अरुणाचल प्रदेश सेकंड नंबर पे, मेघालय थर्ड पे, मणिपुर मेघालय जो है वो फिफ्थ नंबर पे, फोर्थ फिफ्थ, ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है। किस राज्य में वनों का सर्वोच्च, देखिए प्रतिशत पूछ लिया गया, वनों का प्रतिशत किसमें सबसे अधिक है, तो बी आता है आपके सामने मिजोरम। ओके, परसेंटेज एक अलग टर्म होती है और नंबर जो है वो एक अलग टर्म होती है, क्योंकि मैंने कहा ना क्षेत्र तो ज्यादा हो सकता है, उसमें परसेंटेज एक अलग फैक्ट अलग तौर पे काम करता है। क्योंकि यहाँ पर अगर मैं कहूँ किसी मेघालय के अंदर 100% के ऊपर वन अच्छा, अ, मतलब कि उस पूरी भूमि के ऊपर वन है 100% और इसका क्षेत्रफल ही 7 लाख है। और मैं बात करूं मध्य प्रदेश की, मैं यहां पर कहूं कि भैया इसके 50% पर वन है और इस 50% की वैल्यू जो है वो निकल कर आती है 8 लाख, तो भैया यहाँ पर परसेंटेज के तौर पे तो मेघालय जीत गया, लेकिन अगर वैल्यू निकालें तो मध्य प्रदेश जीत गया। ओके, तो इस चीज को ध्यान में रखना है, परसेंटेज एक अलग होता है और क्षेत्रफल एक अलग पूछा जाए कि न्यूमेरिक फॉर्म में पूछा जाए वो एक अलग हो जाता है। क्लियर। तो यहाँ पर भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2013 के अनुसार भारत के राज्यों में वनों का सर्वोच्च प्रतिशत जो था वो मिजोरम 90 परसेंट, देखिए 90.38 परसेंट था। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार भारत के राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश में वनों का प्रतिशत अभी सर्वाधिक जो है वो किसमें हो गया? लक्षद्वीप 90.3, अभी मतलब पहले के मुकाबले घट गया मिजोरम के अंदर। इसके बाद मिजोरम आता है 85.41 परसेंट, ये 2013 की रिपोर्ट थी, ये 2019 की रिपोर्ट है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह पे 81.74 परसेंट, अरुणाचल प्रदेश में 79.63 परसेंट और मेघालय में 76.33 परसेंट आते हैं। तो ये सीक्वल वाइज आप चीजों को याद रखेंगे। ओके, अब भारत में सबसे बड़े क्षेत्र में फैले हुए वन कौन से हैं? देखिए सबसे बड़े क्षेत्र में फैले हुए वन आप जगह देखेंगे तो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन हमारे यहाँ पर सबसे ज्यादा फैले हुए आते हैं। आर्द्र शुष्क जिसको कहा जाता है भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में पाया जाता है। सागौन और साल इस वन की प्रमुख वृक्ष हैं, तो ये आपको वृक्ष भी याद रखने, सागौन और साल। अब निम्नलिखित में से किसे यद्यपि गार्डन कहा जाता है, मतलब कि उद्यान तो कहा जाता है लेकिन वो है नहीं, ये काफी इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है। देखिए मुंबई का हैंगिंग गार्डन, लास्ट में गार्डन तो लिखा हुआ है लेकिन वो एक्चुअल में गार्डन नहीं है, वो है कोलकाता का ईडन गार्डन। ये ईडन गार्डन एक्चुअल में एक स्टेडियम है, तो एक स्टेडियम क्रिकेट स्टेडियम है, इसकी स्थापना हुई थी 1864 के अंदर। ये लिखा तो इसके भले ही लास्ट में गार्डन है लेकिन ये एक्चुअल में गार्डन नहीं है। ये क्वेश्चन पूछा गया था 2014 के स्टेनोग्राफर में। और ये देखिए यहाँ पर 2016 के अंदर, 2016, 2017 इनके अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है, 16 के अंदर भी पूछ लिया, 17 के अंदर भी पूछ लिया, ये सब चीजें। ओके, तो ये सब चीजें होंगी आपके सामने। India's Forest कवर, ये मैप में आप चीजों को समझ सकते हैं। अब बात करते हैं सुंदरबन के जंगल को क्या कहा जाता है। सुंदरबन ये हो जाता है, सुंदरबन का जो डेल्टा है आपको पता हो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा, क्योंकि यहाँ पर जो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां आपस में मिलती हैं बांग्लादेश में जाकर, फिर यहाँ पर ये आके बंगाल की खाड़ी में गिरते हैं और ये सुंदरबन का एक डेल्टा, डेल्टा का निर्माण करते हैं। डेल्टा एक्चुअल में क्या होता है कि जो नदियों के द्वारा बहाई हुई मिट्टी लाई जाती है तो उसको यहाँ पर जमा दिया जाता है, मतलब यहाँ पर एकत्रित कर दिया जाता है, जिससे एक डेल्टा का निर्माण होता है। एक एस्चुरी भी बनती है। ये हमने, मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर भी आप लोगों को कराया था, सिक्स्थ वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने नदियों के प्रवाह को जाना था, ड्रेनेज सिस्टम जाना था, भारत के ड्रेनेज सिस्टम को। तो वहां पर एस्चुरी क्या होती है, डेल्टा क्या होता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, वो प्रीवियस वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया कि सुंदरबन के जंगल को क्या कहा जाता है। देखिए सुंदरबन के जंगल को कहा जाता है मैंग्रोव। ठीक है, मैंग्रोव की मैं इमेज भी लेकर आया हूं, आने वाले इसी वीडियो के अंदर स्लाइड के अंदर मैं आपको दिखाऊंगा। सुंदरबन मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र का एक उदाहरण है, ध्यान रखना मैंग्रोव, ये क्वेश्चन घुमा के भी पूछ सकते हैं। यह मैंग्रोव वनस्पतियों के लिए प्रसिद्ध है। भारत में कच्छ वनस्पतियों के कुल क्षेत्रफल 6000 वर्ग किलोमीटर है। कच्छ वनस्पति संरक्षण और प्रबंधन योजना में कुल पंद्रह कच्छ वनस्पति वानस्पतिक जो है क्षेत्रों की पहचान की गई है। गंगा डेल्टा के मैंग्रोव वनों को क्या कहा जाता है? देखिए फिर से वही सुंदरबन।
बी हो गया आपके राइट आंसर इसमें। गंगा डेल्टा के मैंग्रोव वन को सुंदरबन के नाम से भी जाना जाता है। यह भारत के बांग्लादेश में स्थित विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा है। इसे सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है, यानी सुंदरबन नेशनल पार्क। ध्यान रखना, ये रहा आपके सामने, इस चीज को भी ध्यान रखना है, जो कि रॉयल बंगाल टाइगर के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो ये हो गया आपके सामने डी इसका राइट आंसर, यानी कि राजस्थान। और ये क्वेश्चन आए हुए हैं 2010 के अंदर, SSC, SSC 2014 यानी स्टेनोग्राफर के अंदर, F S F C I food corporation of India 2012 के अंदर। ये तमाम जो SSC के द्वारा जो क्वेश्चन लिए जाते हैं वो सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे करवाए जा रहे हैं। हरियाणा की, हरियाणा में जो सुविख्यात पक्षी विहार है कौन सा है? भरतपुर, सुल्तानपुर, राजाजी या सरिस्का? तो वो कौन सा हो जाएगा? हमारे सामने हो जाता है सुल्तानपुर। हाँ, सुविख्यात जो पक्षी विहार है वो गुरुग्राम जिले में सुल्तानपुर में है, सुल्तानपुर में। ओके, प्रत्येक वर्ष यहाँ पर बड़ी संख्या में प्रवासी पक्षी आते हैं। नाम दफा, ये देखिए नाम दफा ये रही, आपको समझ जाओगे नाम दफा कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश के अंदर है। तो राइट आंसर आपके सामने ये डी हो गया, अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में स्थित नाम दफा जो है वो 1800 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्या हो रहा है? ओके, यह अभ्यारण्य जो वो 200 से 4500 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, जिसके कारण इसका वर्ग मार्ग जो है अत्यधिक दुर्गम है। इस अभ्यारण्य में जो मतलब कि आपको ध्यान रखना है, बाघ, चीता, लाम चीता, सांप, ये प्रमुख पशु हैं यहाँ पर। ओके, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको कर लेने हैं, ये चीजें याद रखनी है। यह एकमात्र सेंचुरी है जहाँ कश्मीर महामृग पाया जाता है। तो इसका आंसर हो गया दाचीगाम। देखिए दाचीगाम अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर के राजधानी श्रीनगर से 22 किलोमीटर दूर स्थित है। हिमालय की छत्र छाया में अवस्थित दाचीगाम कश्मीरी महामृग पाया जाता है। इस अभ्यारण्य में के सिवाय संपूर्ण भारत में कहीं पर भी हुंगल प्रजाति के हिरणों का स्थायी आश्रय स्थल नहीं है। भारत में निम्नलिखित में से बायो रिजर्व कौन सा है जो शेरों के लिए प्राकृतिक पर्यावरण है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपके सामने डी, डी यानी गिर बायो रिजर्व। और गिर कहाँ होता है? देखिए गुजरात के अंदर है हमारे सामने यहाँ पर। प्रसिद्ध गिर वन कहाँ पाए जाते हैं? तो आपके सामने हो गया सी। जैसे ही गिर का नाम आया आपने फर्द नहीं पकड़ लिया यहाँ पर। तो ये तमाम चीजें आपको पता, पता होनी चाहिए। नेशनल पार्क जैसे अभी valley of flowers, great Himalayan हो गया, कॉर्बेट हो गया, कंचनजंगा हो गया, नामदफा हो गया, काजीरंगा हो गया, तो ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है। वीर हो गया, ये सबको आपको ये देखिए कान्हा, पंच, ये सारी सारी चीजें जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर यहाँ पर। अब आगे चलते हैं। अब यहाँ पर हो गया आपके सामने ट्वेंटी सेकंड क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपको मिलान करना है, यानी कि वो होता है ना कि क्वेश्चन को मिलाना है, तो इसमें आंसर का आंसर हो जाएगा बी। बी यानी कि कान्हा जो है वो बाघ के लिए, काजीरंगा जो है वो गेंडा के लिए, गिर जो है वो शेर के लिए, इन सब चीजों ये इन नेशनल पार्क के अंदर ये पशु या ये जानवर पाए जाते हैं। 2017 के अंदर सीपीओ के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था।
निम्नलिखित में से भारत का सबसे बड़ा जीव मंडल नीचे है कौन सा है? तो ये हो जाएगा आपके सामने डी, मन्नार की खाड़ी। देखिए मन्नार की खाड़ी जीवमंडल नीचे है, भारत के सबसे बड़ा है। विकल्प में दिए गए जीवमंडल नीचे एवं उनका क्षेत्रफल निम्नलिखित प्रकार है। देखिए मन्नार की खाड़ी 10,500 वर्ग किलोमीटर, सुंदरबन का हो गया 9,630, नंदा देवी का हो गया पाँच हज़ार आठ सौ साठ पॉइंट सिक्स नाइन हो गया, नीलगिरी में हो गया 5,520, ये सब चीज़ें हो गई। अब 2014 के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था सी एच एस एल के अंदर, और यहाँ पर फिर से देखिए मैंग्रोव वन का वैश्विक तापमान पर क्या प्रभाव पड़ता है। देखिए मैंग्रोव जो वन है, अगर ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ता है तो इन पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो बी इसका आंसर हो जाएगा मैंग्रोव के विशाल क्षेत्र वो जलमग्न हो जाएंगे। रीजन क्या है, टेम्परेचर इंक्रीज होगा, जो ग्लेशियर हैं वो पिघलना स्टार्ट होंगे, जैसे ग्लेशियर पिघलना स्टार्ट होंगे समुद्र तल का जो लेवल है वो इंक्रीज हो जाएगा, पानी का स्तर ऊपर बढ़ जाएगा, पानी का स्तर ऊपर जैसे ही बढ़ेगा जो भी ये डेल्टा है यहाँ पर पानी भरना स्टार्ट होगा और ये मतलब कि जो मैंग्रोव जो वन है ये सारे के सारे उस पानी के अंदर डूब जाएंगे। क्लियर। तो सबसे बड़ा रीजन या फिर कहेंगे सबसे बड़े आज की डेट में जो हमारे सामने मेन समस्या देखी जा रही है वो पर्यावरण से रिलेटेड है, जैसे पॉल्यूशन बढ़ रहा है, ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ रही हैं, जिसके कारण ग्लेशियर पिघलने की समस्या हमारे सामने आ रही है। तो इन सब चीज़ों को आने वाले टाइम में कंट्रोल करना यह भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब आगे चलते हैं मैंग्रोव क्या है। देखिए ये मैंग्रोव की मैं आपके सामने इमेज लेकर आया हूँ, जैसे मैंने कहा था ये देखिए इस तरीके के होते हैं, मतलब कि दलदली सा इलाका होता है, पानी भरा हुआ होता है यहाँ पर। ओके, तो ये हो गया हमारे सामने मैंग्रोव क्या है। तो मैंग्रोव देखिए मैंग्रोव शब्द की उत्पत्ति जो है पुर्तगाली शब्द मैंग्यू और एक अंग्रेजी शब्द है ग्रोव, इन दोनों से हुई है। मैंग्रोव शब्द का उपयोग जो है पौधों के उस समूह के लिए किया जाता है जो खारे पानी और नमी वाले स्थानों पर पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के समुद्री तटों पर उगने वाली वनस्पति को भी मैंग्रोव कहा जाता है, या जहां पर ज्वार के समय समुद्र में खानी, खारा पानी भर जाता है, वह क्षेत्र जहां पर ऐसी वनस्पतियां उगती हैं मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र कहलाते हैं। मैंग्रोव समूह, मैंग्रोव पारिस्थितिकी, मैंग्रोव वन, मैंग्रोव दलदल आदि शब्दों का प्रयोग मैंग्रोव के पौधों का वर्णन करने के लिए किया जाता है। इस वर्गीकरण के पश्चात भी कभी-कभी मैंग्रोव के मैंग्रोव शब्द को परिभाषित करना कठिन हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर मुश्किल हो गया कि किससे हम राइट आंसर इसका सेलेक्ट करें। ओके, और वैसे क्वेश्चन जो है वो इस तरीके के भी पूछे जाते हैं कि आपको वहां पर खाली भी छोड़ के आना होता है, वो यही चेक कर रहा होता है कि आप तुक्का तो नहीं खेल रहे हैं वहां पे। अब देखिए सुंदरी वृक्ष निम्नलिखित में से किसकी एक विशेष प्रकार की वनस्पति है? तो यहाँ हो जाता है ज्वारीय वन की। ज्वारीय वनस्पति मुख्यतः भारत के पूर्वी तटीय क्षेत्र में मिलती है। पूर्वी तट में जैसे गंगा, गोदावरी, कृष्णा आदि के निम्न डेल्टाई भाग में उच्च समुद्री ज्वार का पानी जमा हो जाता है और इस पानी से यहाँ तक कि भूमि दलदली हो जाती है। बंगाल का सुंदरबन ज्वारीय वनस्पति का प्रमुख उदाहरण है। सुंदरी के वृक्ष प्रमुख ज्वारीय वृक्ष हैं। मानस पशु विहार किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके सामने आसाम।
मान, मानस पशु विहार जो वो असम राज्य में स्थित है और इस विहार से होकर मानस नदी प्रवाहित होती है। यह एक राष्ट्रीय पार्क है। यहाँ यूनेस्को विश्व विरासत सूची स्थल में इसको शामिल किया गया है। जीव मंडल आरक्षित क्षेत्रों की पहली परियोजना स्कीम कौन सी थी? तो राइट आंसर आपके सामने नीलगिरी जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र हो जाएगा, जिसको वर्ष 1986 में इसको स्थापित किया गया था। भारत का पहला जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र है, यानी कि बायो बायोस्फीयर रिजर्व। ध्यान रखना है, नंदा तेनी, कोल्ड डेजर्ट, कंचनजंगा, ये सब चीजें आपको, मानस हो गया, ये सब चीजें, पन्ना हो गया, ये आपको रन ऑफ कच्छ, ये सब चीजें आपको ध्यान में रखनी है। नीलगिरी हो गया, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। देखिए जीवमंडल सुरक्षित क्षेत्र का उद्देश्य, देखिए इसमें सभी चीजें आ जाती हैं। जीवमंडल सुरक्षित क्षेत्र का उद्देश्य है वन्य भूमि के जो वनस्पति जात और प्राणी जात का परिरक्षण, वन्य उत्पादों का जो प्रयोग है, विकास है, तथा कृषि क्षेत्रों के अनुप्रयोग को बढ़ावा देना, और इसलिए इसका आंसर डी हो जाएगा, क्योंकि हमारे सामने सारे इन चीजों को शामिल किया गया है जीवमंडल सुरक्षित क्षेत्र का उद्देश्य। अब निम्नलिखित में से किसे वैश्विक विरासत का वन कहा जाता है या माना जाता है? तो इसमें आएगा बी और सी। असम का काजीरंगा हो गया हमारे सामने और पश्चिम बंगाल का सुंदरबन हो गया। देखिए प्रश्न, प्रश्न अनुसार दिए गए विकल्पों के असम में स्थित काजीरंगा नेशनल पार्क 1985, पश्चिम बंगाल स्थित सुंदरबन नेशनल पार्क 1987 यूनेस्को की वैश्विक विरासत सूची में सम्मिलित किया गया है। भारत का जीवमंडल रिजर्व नंदा देवी किस राज्य में? अभी हम देख कर आए हैं नंदा देवी, तो ये हो जाएगा हमारे सामने उत्तराखंड। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ए गैंडा के लिए। काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क जो वो एक सिंह भारत वाल, जो एक सिंह वाला जो गैंडा है, भारतीय गैंडा, उसके लिए प्रसिद्ध है। इस उद्यान में की स्थापना जो 1905 में की गई थी, जिसका क्षेत्रफल 430 वर्ग किलोमीटर है। तो आपकी स्थापना, इसका क्षेत्रफल, ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है। यह उद्यान असम में है और यूनेस्को द्वारा घोषित विश्व धरोहर में से एक है। तो ये पूरा पहरा आपको ध्यान में रखना है। काजीरंगा नेशनल पार्क प्रसिद्ध है, किसके लिए प्रसिद्ध है? ए हो गया आपके सामने गैंडे के लिए। फिर से वही क्वेश्चन पूछ लिया। भारत में समुद्री गाय किसके बायो रिजर्व क्षेत्र में पाई जाती है? देखिए भारत में समुद्री गायें जो है वो मन्नार की खाड़ी बायो रिजर्व क्षेत्र में पाई जाती है, तो राइट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। डुहा, डुगांग यानी समुद्री गाय एक समुद्री स्तनधारी जीव है, ये समुद्री घास खाते हैं और किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाते। मन्नार की खाड़ी के अतिरिक्त ये कच्छ की खाड़ी, पाक की खाड़ी में भी ये पाए जाते हैं। इनकी संख्या अंडमान निकोबार द्वीप के समय भी मिलती है। कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क स्थित है कहां पर है? सी, सी यानी कि सिक्किम के अंदर। ये हो गया आपके सामने। ओके, मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो ये यहाँ पर आपके आंसर हो जाएगा तेंदुआ और चीतल, तेंदुआ और चीतल के लिए। देखिए शिवपुरी माधव नेशनल पार्क 1955 में मध्य भारत नेशनल पार्क के रूप में ग्वालियर रियासत में स्थापित किया गया था। इसको वर्तमान नाम वर्ष दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार, ओ, दो हज़ार क्या, 1959 में इसको मिला था। यहाँ पाए जाने वाले प्रमुख जानवर तेंदुआ, चीतल, लंगूर, सियार, जंगली सुअर, ये सब है। और इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी। ओके, पचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी, मध्य प्रदेश। सीपीओ के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था, पचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र मध्य प्रदेश में स्थित है। इसकी स्थापना जैव संरक्षित, जैव संरक्षित क्षेत्र के रूप में 1999 में की गई थी। यूनेस्को द्वारा 2009 के अंदर इसे बायो बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में नामित किया गया था। ये तमाम बातें आपको ध्यान रखनी है कि स्थापना कब हुई, बायो रिजर्व में कब इसको शामिल किया गया। ओके, कान्हा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है, अभी हम करके आए थे, तो इसमें डी आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में इसकी स्थापना 1955 में, 1974 में इसे प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत लाया गया था। इसका विस्तार मैकाल पहाड़ी 940 वर्ग क्षेत्र में है। कान्हा किसकी, किसली ना कान्हा किसली अभ्यारण्य निम्नलिखित में किस राज्य में अवस्थित है? तो B Madhya Pradesh. Kanha Kisli national park और टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश के मांडला और बालाघाट जिले में है। यहाँ रॉयल बंगाल टाइगर की पर्याप्त संख्या पाई जाती है। 1 जून 1955 को इसे नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था। विश्व का एकमात्र पल्लावी यानी जो तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है? तो राष्ट्र, राइट आंसर हो जाएगा मणिपुर में, यानी कि मणिपुर के विष्णुपुर जिले में स्थित कैबुल लामजाओ, कैबुल लामजाओ, ध्यान रखना है कि कैबुल लामजाओ राष्ट्रीय पार्क विश्व का एकमात्र फ्लोटिंग यानी तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है। यह उद्यान यानी ये जो पार्क है लोकटक झील का अभिन्न हिस्सा है। इसका क्षेत्रफल 40 वर्ग किलोमीटर है और ये मैं आपके सामने लेकर भी आया हूँ, आप देख सकते हैं, दृश्य कर लीजिए, मतलब कि देख लीजिए, दर्शन भी हो जाएंगे, साथ ही साथ आपको भ्रमण भी करवा रहा हूँ। देखिए केबुल लामजाओ जो विश्व का एकलौता तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है, कहाँ पर है? ये हो गया आपके सामने बी, मणिपुर के अंदर। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान काबुल लामजाओ कहाँ पर? देखिए फिर से वही क्वेश्चन पूछ रहा है डी, और देखिए कितनी बार रिपीटेड हुआ है 2013 के अंदर, 2011 के अंदर, 2014 के अंदर, 2013 के अंदर, फिर से डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में। तो कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप खुद देख सकते हैं। अब यहाँ पर पूछा है नागरहोल नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक के अंदर। भारत में वर्षावन पाए जाते हैं सी उत्तर पूर्वी हिमालय और पश्चिम घाट के अंदर। उष्णकटिबंधीय सदाहरित वन को वर्षा वन भी कहा जाता है। ये वन पश्चिम घाट, उत्तर पूर्वी हिमालय और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाए जाते हैं।
मुदुमलाई पशु विहार प्रसिद्ध है, तो ए इसका आंसर हो गया व्याघ्रों के लिए। मुदुमलाई पशु विहार व्याघ्रों के लिए प्रसिद्ध है। लगभग 320 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैले इस अभ्यारण्य को हाल ही में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। मुदुमलाई पशु विहार कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल में स्थित है। अभी यहाँ पर पूछा गया, देखिए मुदुमलाई जो वन्य जो पशु विहार है, सेंचुरी जो है वो किस राज्य में है, लेकिन ये फैला हुआ है कर्नाटक में, तमिलनाडु में, केरल में, तो इसलिए यहाँ पर इसका कोई भी आंसर सही नहीं होगा। भारत के जैव जैवमंडलों के आरक्षित स्थलों की कुल संख्या है, यहाँ पर इसके सामने देखिए 2012 में क्वेश्चन पूछा गया था। अब देखिए जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र स्थलीय और तटीय पारिस्थितिकी प्रणाली के अनुवांशिक विविधता बनाए रखने वाले बहुउद्देशीय क्षेत्र हैं। यूनेस्को के मानव और जैवमंडल कार्यक्रम के तहत इस क्षेत्र को अंतरराष्ट्रीय स्तर पर मान्यता दी मिली थी। भारत को 10 जैव जैव भौगोलिक जोनों में विभाजित किया गया है और इन सभी जोनों में 25 जैव भौगोलिक प्रांत शामिल हैं। अभी तक देश में विभिन्न 18 स्थलों की पहचान जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र के रूप में की गई है। भारत में प्रथम जैव मंडल रिजर्व की स्थापना कहाँ हुई थी? तो ए इसका स्थापना राइट आंसर होगा नीलगिरी। भारत के प्रथम जैवमंडल रिजर्व पार्क 1986 में दक्षिण पश्चिम घाट, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल संयुक्त रूप से नीलगिरी क्षेत्र के में स्थापित किया गया था। इसका कुल क्षेत्रफल जो है 5520 वर्ग किलोमीटर है। इस क्षेत्र में मुकुर्थी, बांदीपुर, नागरहोल, वायनाड नेशनल पार्क भी स्थित है यहाँ पर। ओके, तो ये देखिए ये रहा नीलगिरी यहाँ पर, अब यहाँ पर समझ सकते हैं। तो कर्नाटक हो गया, केरल हो गया, यहाँ पर हो गया हमारे सामने तमिलनाडु। तो ये सारा यहाँ पर एग्जाम मैप से भी आप अच्छे से समझ सकते हैं। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा बायो रिजर्व विश्व नेटवर्क में शामिल नहीं है? तो ए आ गया हमारे सामने Manas. Manas bio reserve national park विश्व नेटवर्क पार्क में शामिल नहीं है। भारत में कुल 11 बायो रिजर्व नेशनल पार्क विश्व नेटवर्क में शामिल है। नीलगिरी वर्ष 2000 में, मन्नार की खाड़ी 2001 में, नंदा देवी 2004 में शामिल किए गए थे। भारत में कितने पारिस्थितिकी हॉटस्पॉट हैं? तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा 4। देखिए हिमालय, संपूर्ण भारतीय हिमालय क्षेत्र, इंडो बर्मा, सुडोलैंड और पश्चिमी घाट श्रीलंका। निम्नलिखित में से किसको भारत का पारिस्थितिकी तप्त स्थल कहा जाता है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए सी डी, यानी कि पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट और हमारे सामने आ जाता है, ओ सॉरी पूर्वी घाट नहीं, पश्चिमी घाट, पश्चिमी हिमालय और पूर्वी हिमालय। ये आप देख सकते हैं कि biodiversity hotspots of India, ये हो गया हिमालय हमारे सामने, ये हो गया हमारे सामने पूर्वी हिमालय हो गया, और ये हो गया हमारे सामने पश्चिमी घाट हो गया। क्लियर यहाँ पे। अब आगे चलते हैं।
नेपाल में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान भारत के वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान की निरंतरता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चितवन राष्ट्रीय उद्यान। नेपाल का चितवन राष्ट्रीय उद्यान जो है वो भारत के बिहार राज्य में स्थित वाल्मीकि जो पार्क है उसकी कंटिन्यूएशन हम कह सकते हैं। चितवन राष्ट्रीय उद्यान नेपाल का प्रथम राष्ट्रीय यानी कि नेशनल पार्क है नेपाल का, जिसे वर्ष 1973 के अंदर स्थापित किया गया था। मध्य भारत टीक किसका उत्पाद है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पतझड़ पतझड़ वन। मध्य भारत टीक उष्णकटिबंधीय आर्द्र पतझड़ी वन की श्रेणी में आते हैं। मध्य भारत के टीक की लकड़ी, बनावट, रंग और ग्रेन की गुणवत्ता के लिए विश्व प्रसिद्ध है। यह फर्नीचर बनाने, घरों के निर्माण के लिए सबसे अधिक अनुकूल है। और चंदन की पेड़ों के, चंदन के पेड़ों के लिए किस प्रकार का जंगल उपयुक्त होता है? तो इसके लिए होता है हमारे सामने उष्णकटिबंधीय पर्णपाती। ओके, अब आगे चलते हैं। उष्णकटिबंधीय वर्षा वन के समय सामान्य रूप से पाया जाने वाला पौधा आर्किड का एक पौधा है। आपके सामने इमेज भी लेकर आए हैं, ये होगी आपके सामने ये इमेज। अब क्रिकेट का जो बैट होता है उसमें जो विलो होता है वो कहाँ से प्राप्त होता है? तो ये होता है हमारे सामने जो शंकुधारी जो वन होते हैं उनसे। क्रिकेट के बैट का जो विलो होता है वो लकड़ी जो है, उस विलो की जो लकड़ी है शंकुधारी वन से प्राप्त होती है। यह वन ठंडे प्रदेशों में पाए जाते हैं। जम्मू कश्मीर राज्य जो है वो विलो निर्मित क्रिकेट बैट के लिए उत्पादन के लिए जाना जाता है। इस तरीके के होते हैं कॉनिफेरस से ट्रीज कहते हैं, कोनिकल होते हैं, ठीक है। राल यानी धुना किसका उत्पाद है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपके सामने बी, कॉनिफेरस पेड़ का। कुगटी वन्य पशु विहार किस राज्य में है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपके सामने सी, हिमाचल प्रदेश के अंदर। गलत जोड़ा चुनिए। अब गलत जोड़ा के अंदर इसका आंसर है पेरियार अभ्यारण्य आंध्र प्रदेश, ये गलत है। उपरोक्त प्रश्न में पेरियार अभयारण्य गलत सुमिलित है। पेरियार अभयारण्य जो है वो केरल के इडुक्की में और पथनामथिट्टा जिले में स्थित है। यह बाघ और हाथियों के लिए संरक्षण के लिए जाना जाता है। वैश्विक तापमान के फलस्वरूप हो सकता है। देखिए सभी चीजें हो सकती हैं। अगर तापमान इंक्रीज हो रहा है, समुद्र तल में वृद्धि होगी, फसल के स्वरूप में परिवर्तन होगा, तटरेखा में परिवर्तन होगा। अत्यधिक वनोन्मूलन का सबसे अधिक खतरनाक प्रभाव क्या है? जंगली जानवरों के निवास स्थान का खत्म हो जाना। अगर आप ज्यादा से ज्यादा वन काटेंगे ऑब्वियसली उनके लिए रहने के लिए जगह कम पड़ जाएगी और एक एनिमल और ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हो जाएगा। चिपको आंदोलन किससे संबंधित था? तो ये तो मुझे लगता है कि हर एक कोई आता है वन संरक्षण के लिए, यानी वनों को बचाने के लिए। वनारोपण क्या है भैया? वनारोपण होता है वन लगाना, सिंपल सी बात है, ये आप अच्छे से समझ जाएंगे, संधि विच्छेद करेंगे तो पे और पेड़ लगाना होगा। वनारोपण किसी विस्तृत भूमि पर मानव द्वारा कृत्रिम रूप से वन यानी वृक्ष लगाने की क्रिया है। वनारोपण का उद्देश्य होता है कि मतलब कि इसमें ज्यादा से ज्यादा ग्रीनरी को बढ़ावा दिया जाए, पेड़ पौधे लगाए जाएं। इसे प्राय आवश्यकता और उपयोगी वृक्ष के पौधे लगाए जाते हैं और उनकी सघनता आवश्यकता अनुसार रखी जाती है, उनकी डेंसिटी, लकड़ियों की प्राप्ति, मृदा संरक्षण, बाढ़ नियंत्रण, पर्यावरण संरक्षण आदि विविध उद्देश्यों के वनरोपण की आवश्यकता बढ़ती है, बढ़ती जा रही है। अब ये हो गया आपके सामने वन लाइनर क्वेश्चंस, जिसको आपको ध्यान से पढ़ लेना है कि गर्म पानी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है, कार्बी आंगलोंग असम के अंदर। सिमलीपाल जैव आरक्षित भारत के किस राज्य में स्थित है? ओडिशा में। भारत में मैंग्रोव वन मुख्यतः पाए जाते हैं सुंदरवन डेल्टा में। कौन सा क्षेत्र उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से ढका हुआ है? पश्चिमी घाट। एक आकलन के अनुसार शीतोष्ण क्षेत्र में केवल एक प्रतिशत वन नष्ट हुए हैं, जबकि शीतोष्ण उष्णकटिबंध में लगभग डैश परसेंट वन नष्ट हो गए हैं, चालीस परसेंट। किस प्रकार के वन मुख्यतः शैवाल तथा काई से बने होते हैं? Tundra one. डैश राजस्थान के अलवर जिले में स्थित है सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान डैश में स्थित है राजस्थान के अंदर। जैवमंडल में सभी जीवित जातियों जीवित रहने के लिए एक दूसरे के परस्पर संबंधित और निर्भर रहती है। इसको क्या कहा जाता है? इस तंत्र को पारितंत्र कहा जाता है। भारत में किस राज्य में सर्वाधिक वन है? मध्य प्रदेश के अंदर। दांडेली वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में है? कर्नाटक के अंदर। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? ओडिशा के अंदर। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क जो है वो बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है नीलगिरी का। किस राज्य में मानस टाइगर रिजर्व है? असम के अंदर। मानस फिर से वही क्वेश्चन पूछ लिया, असम के अंदर। दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में। आनामलाई टाइगर रिजर्व पार्क किसमें? तमिलनाडु के अंदर। इंद्रावती टाइगर रिजर्व पार्क राज्य किस राज्य में? छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के अंदर। मेलाघाट टाइगर रिजर्व पार्क किसके अंदर है? ये हो गया हमारे सामने महाराष्ट्र के अंदर। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, ये हमने इमेज में भी देखा था, यानी जो आपके सामने जो मैप लेके आया था वहां पर भी हिमाचल प्रदेश में। गुजरात के गिर राष्ट्रीय उद्यान और सासन गिर अभ्यारण्य भारत के इकलौते वन्य जीव अभ्यारण्य में से हैं जिसमें एशियाई सिंह पाए जाते हैं। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान, जिसे कंचनजंगा बायोस्फीयर अभ्यारण्य के रूप में माना जाता है, वह सिक्किम में स्थित है। कान्हा कान्हा टाइगर रिजर्व किस राज्य में? मध्य प्रदेश में। सुंदरबन टाइगर रिजर्व पश्चिम बंगाल में। मध्य प्रदेश में बाघ, सिंह, मोर, लंगूर में से किस पशु के लिए सर्वाधिक अभ्यारण्य है? बाघ के लिए। बा बाघ भागवगढ़, भागवगढ़ जो है वो राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में। डैश महाराष्ट्र के चंद्रपुर जिले में सबसे पुराना और सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, इसे ताड़ोबा अंधारी बाघ प्रोजेक्ट कहा जाता है। दुधवा टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में। कालाकड़ मुंडा थुराई टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तमिलनाडु में। कॉर्बेट नेशनल पार्क को किस पशु की रक्षा के लिए स्थापित किया गया था? बंगाल के बाघ के लिए। तो ये हो गया आपके सामने फिर से वही वन लाइनर क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को अच्छी से सारा की सारे जो वीडियो वो अच्छे से समझ में आ गई होगी। जो भी नेशनल पार्क है, जो भी वन है, उनसे रिलेटेड सारे क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करवा दिए हैं जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए थे, और ये आपकी बहुत ज़्यादा Help करेंगे क्योंकि SSC की आदत ही आपने देखी कितनी ज़्यादा रिपीटेड करने की है, और भी जो एग्जाम वन डे होते हैं तो इन्हीं से रिलेटेड वो क्वेश्चन बनते हैं। और ये सब चीज़ें आप लोगों को पढ़ देनी है, पीडीएफ मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहाँ से इन तमाम चीज़ों को पढ़ सकते हैं। फिर से अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है, ये कॉन्सेप्ट आपको अच्छा सा लगा है, आपको चीज़ें समझ में आई हैं, तो बेशक आप मुझे बता सकते हैं। कैसे बताएंगे? लाइक करके, कमेंट में, कमेंट, कमेंट सेक्शन है, कमेंट में करके आप बता सकते हैं। और वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ। और शेयर कर सकते हैं इस वीडियो को अपने जो दोस्त हैं उनके साथ और अपनी फैमिली के साथ, इस वीडियो को भी और इस चैनल को भी। Thank you for.